Hello everyone, welcome to the student channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे ALP Technician के 2023 में जो वैकेंसी आने वाली है उसके लिए कौन-कौन सी Book आपको परचेज करनी चाहिए, कौन-कौन सी Book पढ़नी चाहिए। इसमें मैं जितने भी Book बताऊंगा वो मैंने खुद फॉलो किया था और इसके अलावा भी बहुत सारे Book हैं मार्केट में और अलग-अलग तरह के जो भी Student हैं जिन लोगों ने ये एग्ज़ाम को क्वालिफाई किया है वो अलग-अलग Book बताएंगे। तो वो Book भी बहुत अच्छी है, कोई ज़रूरी नहीं है कि सारी Book मैंने ही पढ़ी हो और उन्हीं से ही सिर्फ एग्ज़ाम क्लियर किया जा सकता है। तो मैं इसमें बेसिकली उन्हीं Book को फोकस कर रहा हूँ जो Book मैंने पढ़ा हुआ है। इसके अलावा भी जो बुक्स हैं मार्केट में अवेलेबल हैं उसको भी मैं बताऊँगा, वो लास्ट में मैं बता दूंगा। तो सबसे पहला जो Book है वो Maths है और Maths के लिए मैंने Kiran publication Book को फॉलो किया था। इसमें प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन जितने भी Railway के थे वो दिया हुआ था और चैप्टर वाइज दिया हुआ था, तो उसको मैंने पूरा कंप्लीटली इसमें सॉल्व किया हुआ था। Maths के लिए मैंने सिर्फ Kiran publication Book को ही फॉलो किया हुआ था। और उसके बाद से बात करते हैं रीजनिंग का। तो रीजनिंग को भी मैंने Kiran publication की ही Book से पढ़ा हुआ था। रीजनिंग के लिए बहुत ज़्यादा कुछ आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, खासकर Railway के लिए, क्योंकि इसमें अगर मैं बात करूं 3 से 4 चैप्टर होंगे जो आपको यूट्यूब से कवर करने होंगे, जिसमें कॉन्सेप्ट आपको सीखने को पड़ेगा और ज़रूरी भी है। उसके लिए आप अगर नोट्स भी बनाते हैं तो 2-3 पेज में एक एक चैप्टर के नोट्स बन जाएंगे। बाकी इसमें जितने भी क्वेश्चन आते हैं बहुत ही ईजी रहते हैं और जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही आपके कंप्लीट हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा इस पे ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये है Railway का रीजनिंग का Book है, 2022 का न्यू एडिशन है और मैथमेटिक्स का ये Book है, 2022 का न्यू एडिशन है। दोनों बुक्स जो है आपको हिंदी में अवेलेबल मार्केट में मिल जाएगा। आप चाहें तो इसको Online भी परचेज कर सकते हैं। करीब रीजनिंग में 8500 प्लस क्वेश्चन है और मैथमेटिक्स में करीब 9700 क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है। 9096 से अब तक के आए हुए क्वेश्चन है। पूरा कंप्लीट क्वेश्चन तो नहीं रहेगा, लेकिन इतना क्वेश्चन मोर देन सफिशियंट है। सभी चैप्टर इसमें दिए हुए हैं और हर चैप्टर में जितने टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं उसको इसमें किया हुआ है। सॉल्यूशन भी इसका अच्छा दिया हुआ है, तो आप इस Book को परचेज कर सकते हैं। बाकी रीजनिंग के लिए अगर एक Book आप परचेज कर लेते हैं तो बहुत ज़्यादा आपको इधर उधर की Book पढ़ने की ज़रूरत नहीं है और यूट्यूब का आप सहारा लीजिए, उसमें कॉन्सेप्ट सीखिए और इसमें से आप प्रैक्टिस करिए, एकदम मोर देन सफिशियंट है ALP Technician के लिए। तीसरा सब्जेक्ट है जीके और जीएस, जिसमें जनरल नॉलेज को तो CBT 1 में इंपॉर्टेंस है, लेकिन जीएस के लिए कहा जाए तो जनरल साइंस दोनों CBT 1 और CBT 2 के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्ले, रोल प्ले करता है। इसमें जो Book मैंने पढ़ा था लूसेंट को कवर किया हुआ था और रुक्मणी पब्लिकेशन के जो बुक्स थे उसको मैंने यहाँ पे पढ़ा हुआ था। जनरल साइंस में मैंने लूसेंट कॉन्सेप्ट सीखा था, बाकी और भी मैंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन किए हुए थे ऑनलाइन टेस्ट से, यहाँ से जीएस जनरल साइंस के क्वेश्चन मुझे मैच मिल गए थे। बाकी और भी लोग अगर चाहते हैं इससे Book पढ़ने के लिए तो रुक्मणी पब्लिकेशन की Book भी है, वहाँ पे जनरल साइंस की Book है, उसको भी आप फॉलो कर सकते हैं। जनरल नॉलेज के लिए और सामान्य विज्ञान के लिए मैंने लूसेंट को ही कवर किया हुआ था और मेरा इसमें कंप्लीट हो गया था।
तो मार्केट में जनरल नॉलेज के लिए लूसेंट की बुक इंग्लिश में भी मिल जाएगी और सामान्य विज्ञान की इंग्लिश और हिंदी में मिल जाएगा। जनरल नॉलेज का हिंदी में भी बुक अवेलेबल है, तो चाहे तो आप ऑनलाइन ले सकते हैं, चाहे तो नज़दीकी शॉप पर भी आकर के ये बुक परचेज कर सकते हैं। उसके बाद से फोर्थ नंबर का जो पॉइंट है करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स के लिए मार्केट में अभी रुक्मिणी का भी मिल जाता है आपको प्लेटफॉर्म पब्लिकेशन, और घटना चक्र का तो बहुत ही फेमस बुक है करंट अफेयर के लिए। ये तो सारी चीज़ों पे बुक्स लिखी जाती हैं घटना चक्र पब्लिकेशन में। उसके बाद से मैंने जो बुक फॉलो किया था वो अरिहंत का समसामयिकी महासागर फॉलो किया हुआ था। अभी मार्केट में उतना अच्छे से नहीं ये लिख करके आ रहा है। पहले जब मैं इसको फॉलो करता था तो उसमें उस समय बहुत अच्छे से ये बुक छपती थी और बहुत ज़्यादा इसमें कंटेंट रहता था। अभी थोड़ा सा जब से लॉकडाउन लगा उसके बाद से ये बुक फिर से अच्छे से नहीं आने लगी। तो अरिहंत अभी तो मैं नहीं फॉलो करता हूँ, अभी घटना चक्र पढ़ता हूँ। लेकिन आप कोई भी अगर मंथली मैगजीन फॉलो करते हैं तो कोशिश करिए ये कि आप सेम पब्लिकेशन को ही लगातार फॉलो करिए। होता क्या है कि जो भी मंथली मैगजीन वो लोग छापते हैं तो पिछले मंथ में जो कंटेंट अगर उनका छूट गया रहता है वो अगले मंथ के मैगजीन में वो कवर करते हैं। तो इससे आपको फ़ायदा होता है कि कोई भी चीज़ आपसे मिस नहीं होती है। बाकी आप यूट्यूब का सहारा बिल्कुल लीजिए करंट अफेयर्स के लिए, क्योंकि वो उसमें आप अप टू डेट रहते हैं और उसमें अच्छे से एक्सप्लेन भी किया गया रहता है, उसको समझाया भी गया रहता है टॉपिकों को, तो वहाँ से ज़्यादा अच्छे से याद होता है। बाकी जब भी आप मंथली मैगजीन पढ़िए तो उससे नोट्स ज़रूर बनाइए, क्योंकि लास्ट टाइम पे आप एक ही समय में बारह महीने का मैगजीन नहीं पढ़ सकते और उसका नोट्स अगर आप बनाए रहेंगे हर मंथ के मैगजीन का, अगर आप दो से तीन पन्ने में बनाए रहेंगे तो आपके पास कम से कम साठ सत्तर पेज में पूरा ईयर का करंट अफेयर आपके पास अवेलेबल रहेगा, तो उसको आप रिवाइज आसानी से कर सकते हैं। नेक्स्ट सब्जेक्ट है बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग, और ये सब्जेक्ट जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सबसे इम्पॉर्टेंट इसलिए है ये कि क्योंकि इससे रिलेटेड कोई भी टॉपिक या आप कोई भी चैप्टर आप किसी वो अदर एग्जाम के लिए, वनडे एग्जाम के लिए, चाहे आप स्टेट गवर्नमेंट का एग्जाम दे रहे हो या फिर SSC का एग्जाम दे रहे हो, बैंकिंग का एग्जाम दे रहे हो, इससे क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, तो उनके लिए ये अलग हो जाता है। और इसमें न्यूमेरिकल भी बहुत अच्छे खासे क्वेश्चन आते हैं तो साइंस से रिलेटेड, तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और इसके लिए मैंने जो बुक फॉलो किया था रुक्मिणी पब्लिकेशन का, हैंड रिटन नोट्स था और उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सोल्यूशन और थियरी उसमें दिया हुआ था, तो मैं आपको वो बुक दिखा देता हूँ, आप चाहें तो ले सकते हैं। अभी उसका और भी एडवांस वर्जन आ जाएगा मार्केट में और उसका अपडेटेड बुक आ जाएगा, तो आप उसको परचेज करिएगा। अभी शायद अवेलेबल नहीं है, लेकिन हो सकता है नोटिफिकेशन के बाद ये बुक और भी अपडेटेड फॉर्म में आ जाए। प्रीवियस ईयर जो 2018 में जो पेपर हुए हैं, 2019 में जब हम लोगों ने दिया हुआ था, तो उसको भी इसमें इंक्लूड कर दिया जाए। तो ये है रुक्मिणी पब्लिकेशन का बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग का। इसमें इंजीनियरिंग ड्राइंग और जो बेसिक साइंस है वो इसमें दिया हुआ था ALP के लिए और टेक्नीशियन के लिए स्टेज टू CBT टू के लिए इंपॉर्टेंट ये सब्जेक्ट है, सभी को पता है। इंजीनियर एस के झा के द्वारा ये गाइडेड बुक था, हैंड रिटन नोट्स था, उस समय ये अवेलेबल था। अभी क्या है कि आप थोड़ा सा इसका अपडेटेड आप देखिएगा जब ये अपडेट होके बुक आएगी तो ही उसको परचेज करिएगा, जिससे फ़ायदा आपको होगा कि पिछले साल का भी कंटेंट इसमें इंक्लूड हो जाएगा, क्वेश्चन भी इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। तो यही बुक मैंने इसमें पढ़ा था और पहले से मैंने मेरा नाइन्थ टेंथ में भी थोड़ा सा टॉपिक स्ट्रांग है साइंस को लेकर के, तो न्यूमेरिकल में बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आई थी। लेकिन जो लोग उस तरह के न्यूमेरिकल्स नहीं करते हैं उनके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि कम से कम ये न्यूमेरिकल पोर्शन इसमें ज़्यादा ध्यान देंगे, क्योंकि न्यूमेरिकल इसमें छूट जाता है लोगों का और गलती भी होती है। नेक्स्ट है सिक्स नंबर का, वो है ट्रेड। ट्रेड मेरा इलेक्ट्रीशियन था तो मैं इलेक्ट्रीशियन का ही बुक बता पाऊँगा। तो रुक्मिणी पब्लिकेशन का फिर से मैंने फॉलो किया हुआ था इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का। इसके लिए मैं अलग से आईटीआई का भी एक निमी पैटर्न पे बुक मैंने हिंदी वर्जन में ले लिया हुआ था, तो उसको भी मैंने पढ़ा था। बाकी मेरा इलेक्ट्रिकल ब्रांच था ही, तो इलेक्ट्रिकल ब्रांच से जो मेरा बेसिक था वो वहाँ से मैंने एक बुक से, फर्स्ट ईयर के बुक से भी कुछ देख लिया था टॉपिक, क्योंकि इससे पहले मैंने ALP का कोई एग्ज़ाम दिया भी नहीं था और मेरे पास कोई इस तरह के पैटर्न पे कोई प्रीवियस ईयर पेपर भी नहीं था, तो एकदम नया था। और हालांकि सबको पता है कि ट्रेड पेपर सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का होता है CBT टू में, तो मुझे उतना ही पढ़ना था और उतना ही क्वेश्चन पे टारगेट रखना था कि जिससे मेरा पेपर क्वालिफाई हो जाए। मुझे उसमें बहुत ज़्यादा स्कोर करने के लिए नहीं पढ़ना था। तो आप भी कोशिश करिएगा कि कम से कम जितने आसान चैप्टर हैं वो पहले कवर कर ले जाइए। कुछ कठिन चैप्टर रहेंगे तो उसमें सिर्फ हम क्या करेंगे कि सिंपल सिंपल क्वेश्चन को ही पढ़ेंगे, बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे। लेकिन आसान चैप्टर को इतने अच्छे से पढ़ दीजिए कि उसमें से क्वेश्चन अगर आए तो वो गलत ना हो और छूटे ना, जिससे आप आसानी से ये पेपर ट्रेड वाला एकदम क्लियर कर ले जाएंगे। इसके लिए यहाँ पे देखिए प्लेटफॉर्म पब्लिकेशन का, द प्लेटफॉर्म पब्लिकेशन का आईटीआई का ट्रेड थ्योरी का जो बुक था, जिसमें इलेक्ट्रीशियन और ऑब्लिक इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक वायरमैन के लिए जो सिलेबस था वो सभी चीज़ें इस बुक में नोट्स के फॉर्म में लिखा हुआ था इंजीनियर एस के झा के द्वारा। तो इस बुक को भी आप परचेज कर सकते हैं। बाकी इनका यूट्यूब चैनल है, वहाँ से भी आप जाकर के चीज़ों को देख सकते हैं। हालांकि आप कोशिश करिएगा कि अगर आपके पास नोट्स ये बुक रहेगा तो आप खुद से भी पढ़ सकते हैं, बहुत ज़्यादा इसमें डिफिकल्ट नहीं रहता है। जो भी लोग इलेक्ट्रीशियन चूज करेंगे, जाहिर सी बात है उनका या तो आईटीआई उन्होंने इलेक्ट्रीशियन से किया होगा, डिप्लोमा या फिर इलेक्ट्रिकल से, या फिर बीटेक उन्होंने इलेक्ट्रिकल से किया होगा, तो उनको ज़्यादा इसमें समस्या नहीं आएगी। लेकिन कोशिश ये करिएगा जो लोग डिप्लोमा हैं और बीटेक हैं, आपको आईटीआई को ही फोकस में रख करके पढ़ाई करनी है, क्योंकि अगर अपने ब्रांच के ट्रेड पे जाएंगे तो बहुत सारी चीज़ें चैप्टर में है, वो उतना पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। और आईटीआई में बहुत बेसिक चीज़ भी दिया है जो कि डिप्लोमा में या फिर बीटेक में नहीं पढ़ाया जाता है, लेकिन क्वेश्चन बेसिक चीज़ चीज़ें से ही आता है, जिसमें प्रैक्टिकल से रिलेटेड चीज़ें उसमें दी रहती हैं, तो वो चीज़ें आपको सीखने की ज़रूरत है। तो आईटीआई को ध्यान में रख के ही अपनी पढ़ाई करिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं साइको का पेपर। तो साइको के लिए आपको उपकार पब्लिकेशन का शायद बुक आता है, उपकार है या उपहार है मुझे पता नहीं है, शायद उपकार ही पब्लिकेशन है, मुझे अभी याद नहीं आ रहा है। लेकिन आप इस पब्लिकेशन की बुक आप परचेज कर लीजिएगा।
और आप इसके लिए कोशिश करिएगा यूट्यूब का सहारा लेने का, यूट्यूब से पढ़िएगा, सिंपल कॉन्सेप्ट है। और मैंने भी एक प्लेलिस्ट बनाया हुआ है साइको का पूरा, मैंने पांचों बैटरी टेस्ट उसमें बताए हैं कैसे करना है, सिर्फ वही आप वीडियो देख लेंगे वो प्लेलिस्ट को तो आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा साइको। ये टोटली डिपेंड करता है कि आप जब तक ऑनलाइन टेस्ट नहीं देंगे साइको का आपका क्लियर नहीं होगा, क्योंकि स्पीड इसमें बढ़ानी है, एक्यूरेसी बढ़ानी है, मेमोरी इसमें बढ़ानी है, तो वो सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस से ही आएगा। और इसमें जो नियम है बैटरी टेस्ट के, बहुत ही सिंपल, आप एक दिन में बैठ के ही पांचों बैटरी टेस्ट के नियम जान सकते हैं। उसके बाद आपको जितना ज़्यादा इस पर प्रैक्टिस करेंगे आपकी स्पीड बढ़ेगी, कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आप इसमें कर पाएंगे। और साइको के भी नंबर आपके जुड़ते हैं, सी बी टी टू के पार्ट ए के नंबर और साइको के पेपर के नंबर मिला करके ही आपके ALP में रैंकिंग बनती है। बाकी जो लोग I T I किए हुए हैं, बहुत से लोग इस बात में कन्फ्यूजन में रहते हैं कि उनके लिए क्या सी बी टी टू में अगर वो ट्रेड पेपर डिस्क्वालीफाई होते हैं तो वो पेपर से बाहर हो जाएंगे, ट्रेड पेपर उनको क्वालिफाई करना ही करना है। अगर वो साइको में फेल हो जाते हैं तो उनका नंबर अगर सी बी टी टू के पार्ट ए में नंबर क्वालिफाइंग से ज़्यादा है तो वो लोग टेक्नीशियन के पोस्ट पा सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ I T I के लिए। अभी तक तो फ़िलहाल यही है। जितना भी बुक मैंने बताया है वो मैंने फॉलो किया हुआ था, इसके अलावा मैंने कुछ भी नहीं पढ़ा था। बाकी इसके अलावा टेस्ट सीरीज में मैंने दिया हुआ था। अब मैं बता देता हूँ कि इसके अलावा भी बहुत से बुक मार्केट में अवेलेबल हैं जो लोग पढ़ते हैं। इसके अलावा देखिए जनरल साइंस के लिए यूथ पब्लिकेशन का भी बुक बहुत से लोग मार्केट में देखते हैं, उसे पढ़ते हैं। इसमें भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ही रहते हैं और इसको भी एक्सप्लेन करके इसमें दिया हुआ है। बाकी स्टैटिक जीके के लिए भी लोग प्लेटफॉर्म पब्लिकेशन का आप लोग ये पढ़ते हैं रुक्मिणी का, तो ये भी आप चाहें तो खरीद सकते हैं। लेकिन जितना मैंने अभी ऊपर बुक बताया है उसको पढ़िए, उसको सॉल्व करिए, प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चन को करिए और टेस्ट सीरीज दीजिए, इससे आपका मार्क्स ज़रूर इंप्रूव होगा। और सी बी टी टू के लिए कोशिश करिएगा आप कम से कम बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग को थोड़ा सा ध्यान से पढ़ने के लिए। साइंस का पोर्शन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके अलावा अगर आप किसी और पब्लिकेशन का भी बुक अगर फॉलो करते हैं, किसी और चैनल पे भी कोई अलग बुक बताया जाता है या फिर किसी यूट्यूब चैनल से आप किसी का पीडीएफ पढ़ते हैं तो भी अच्छी बात है, आप वहां से भी उन चीज़ों को फॉलो कर सकते हैं और आप अपना सिलेबस कंप्लीट करिए। बेसिकली पॉइंट यही है। और अभी वैकेंसी को लेकर के ज़्यादा टेंशन में मत रहा करिए। किसी भी चैनल पे अगर कोई भी चीज़ें बताई जा रही हैं कि आ जाएगा वैकेंसी, एक महीने में आ जाएगी, दो महीने में आ जाएगी, उन सारे वीडियो पे थोड़ा कम ध्यान दिया करिए। आप सिलेबस जितना ज़्यादा कंप्लीट करेंगे, जितना बार रिवाइज करेंगे, आपके सिलेक्शन होने की संभावना तभी बढ़ेगी। ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग सेल्फ स्टडी पे ही ध्यान दीजिए। Thank you, all the best.